और ये cutting का फ़ायदा देखिए आप तो। शाखाएँ देखिए आप, जितनी शाखाएँ होंगी, जितना फुटाव होगा, उतना ही फल होगा। आ, हर पत्ते की जगह से जहाँ जहाँ से पत्ता था, जो लीव्स हटाई गई हैं, जहाँ जहाँ से भी पत्ते थे, वहाँ सारी जगह से ही कल्ले फूटे हैं और आगे चल के इन्हीं शाखाओं पे फल आएगा। आप जहाँ देखेंगे कितना अच्छा फुटाव आया है। ये होता है cutting का कमाल। और अमरूद में जहाँ नई शाखा आएगी उसी पे फल अच्छा आता है, बड़ा आता है और ज़्यादा आता है। आप कहेंगे ये बीच वाली शाखा पे, ये पुरानी शाखा पे अब नहीं आएगा। ये cutting करेंगे डबल से इसमें किसान थोड़े से लालच के लिए कहीं ना कहीं cutting कम करता है। यह देखिए अब नीचे से ही तना एक नहीं बनाया, दो तने रिस्क लेता है कि भाई दो तने बना लो कहीं ख़राब ना। अब वो दो पेड़ बन गए हैं। अब यहाँ उनने cutting तो की, अब ये देखिए बहुत अच्छी cutting हुई है, थोड़ी सी हाइट और आती तो और अच्छा रहता। अब ये यहाँ से cutting आ गई, ये cutting की है, देखो आप देख रहे हैं। ये इसके बाद हमेशा ये cutting होती रहना चाहिए एक फीट के लगभग लगभग में। और इसके बाद इस तने पे भी cutting हुई है, यहाँ भी cutting हो गई, वहाँ हर जगह cutting हो गई, यहाँ भी cutting हो गई। अब यहाँ एक गलती होती है कि इस शाखा में cutting नहीं की, देखिए आप ये ऊपर तक चली गई शाखा और ये ऊपर जाकर कट मारे। अब यहीं यहीं से उनसे फूटेंगे, शाखा यहीं से लेगा, इसलिए ये गलती ना करें और ये लालच ना करें। cutting ये यहाँ से जैसे cutting हो गई थी, ये cutting ये यहीं से cutting होना थी, उसके बाद वो शाखाएँ निकले आती। तो विशेष रूप पे ध्यान रखें किसान भाइयों कि लालच, पौधा बनाने में पहले लालच ना करें। कुछ दिनों की बात है, उसके बाद पौधा बन जाता है, डेवलप हो जाता है, फिर शाखाओं को अपने हिसाब से एडजस्ट करें। cutting हमेशा एक फीट के अंदर लगभग, ये देखिए आप यहाँ से आपको दिख रहा होगा ये, अब ये cutting यहाँ से हो जाना थी, ये ये cutting अब एक सवा फीट से होना थी और ये cutting उनने ऊपर से की है। और cutting तो ठीक की है, हमेशा तिरछा कटी मानना चाहिए, मौसम ख़राब हो या फंगस आए, इसलिए हथियार अच्छा इस्तेमाल करें, कटर अच्छा इस्तेमाल करें। और भी cutting का सबसे मूल पर मूल पर्पस ये होता है कि आपको फसल कब लेना है। आज अगर आप cutting करते हैं तो आपको छः महीने बाद फसल मिलेगी इसकी।